हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the cube root of each of the following numbers by prime factorization method. भाई हमें क्यूब रूट निकालना है। क्यूब रूट क्या होता है हमारे यहाँ थ्री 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 के पेयरिंग बनते, थ्री के पेयर बनते, one into one into one three के पेयरिंग, उसको हम हमें निकालना प्राइम फैक्टर। सबसे पहले सिक्सटी फोर का निकालना भाई, अगर सिक्सटी फोर का हम प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो कितना है भाई, फोर है वन प्लेस में, टू से जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, अगेन टू से जाएगा, टू वन जा टू, वन यहाँ जा रहा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, अगेन टू थ्री जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, टू से जाएगा, टू फोर जा एट, टू से जाएगा, टू टू जा फोर और टू वन जा टू। देखो जब हमने अब ये देखना हमें, देखो कितने का थ्री थ्री के हमें पेयर बनाने, कितने के पेयर बनाने, थ्री के, वन टू थ्री के पेयर, ये थ्री के पेयर। भाई जब हमने सिक्सटी फोर का दिया तो कितने पेयर बन रहे, टू पेयर बन रहे। देखो एक थ्री का पेयर ये बन रहा, एक ये बन रहा, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं, अगर आपको लिखना है two multiply two multiply two multiply two multiply two, देखो पेयर ये ये सिक्सटी फोर, एक पेयर इससे लेंगे टू, एक इससे लेंगे, और टू टू जा कितना होगा four. It mean sixty four का क्यूब रूट क्या होता है, फोर होता है, ठीक है। फोर का क्यूब क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर का क्यूब रूट क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ऐसे मुझे फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का निकालना भाई, तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व के सबसे पहले क्या निकालेंगे भाई, फैक्टर निकालेंगे। भाई वंस प्लेस में कितना है, टू है, तो टू से जाएगा, टू टू जा फोर, यहाँ फाइव था, वन यहाँ जा रहा है इलेवन और टू फाइव जा टेन, यहाँ इलेवन हो रहा था, वन यहाँ जा रहा है, टू फाइव जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ओके, टू टू वन जा टू, फाइव है, टू टू जा फोर, वन यहाँ जा रहा है, टू एट जा सिक्सटीन, अगेन टू से टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, अगेन टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, वन यहाँ जा रहा है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू से टू फोर जा एट, टू टू जा फोर और टू वन जा टू, ये हमारा आ रहा। अब देखो जब हमने किसका फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का निकाला तो कितने बार टू आया, one two three four five six seven eight nine time. तो two multiply two multiply two multiply two multiply two multiply two multiply two, one two three four five six seven multiply two multiply eight. देखो थ्री थ्री के पेयर बनाओ, एक ये है, एक ये है, एक ये है और दो ये, कितने पेयर बन रहे, थ्री पेयर बन रहे। तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का निकल जाएगा two into two into two, तो कितना टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। तो भाई फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का क्यूब रूट क्या होगा, एट होगा। और एट का क्यूब बताओ, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व में एट को अगर थ्री बार मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये फाइव हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा। ओके, ऐसे मुझे निकालना है भाई one zero six four eight, one zero six four eight का निकालना है।
भाई एट है, क्या है, इवन नंबर है तो टू से जाएगा। भाई जहाँ भी हमारा वंस प्लेस में zero two four six eight होगा, टू की टेबल में जाएगा। टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, अगेन टू से टू टू जा फोर, वन यहाँ जा रहा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन यहाँ जा रहा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, अगेन टू से टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू, अगेन अब ये हमारा सेवन से जाएगा शायद, आई थिंक हम सेवन से चेक करते हैं, one three three one, seven one जा सेवन, कितना हो जाएगा सिक्स, थ्री सेवन नाइन जा इलेवन से जाएगा ये, ओके इलेवन से जाएगा, one three three one, eleven one जा इलेवन, कितना बचा टू बच रहा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, और इले यहाँ थ्री है ये, वन बच रहा, इलेवन वन जा वन, कितना आ रहा है इलेवन से देंगे वन ट्वेंटी वन आएगा, फिर इलेवन से देंगे इलेवन आएगा, इलेवन वन जा इलेवन। देखो अब आपको देखना है जब one zero six four eight का किया आपने तो क्या two multiply two multiply two into eleven into eleven into eleven, three की पेयर, एक टू का बन रहा एक थ्री का बन रहा, ओके। तो one zero six four eight by two into eleven, तो one zero six four eight कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, इसका क्यूब रूट क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा, ओके। ऐसे भाई देखो two seven zero zero two by ones में क्या है जीरो है तो टू से जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, वन यहाँ जा रहा टेन हो रहा, टू फाइव जा टेन और जीरो जीरो, अगेन टू से टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन यहाँ जा रहा फिफ्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, वन यहाँ जा रहा टू फाइव जा टेन और जीरो, अगेन टू से टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, वन यहाँ जा रहा क्योंकि सेवन है, टू सेवन जा फोर्टीन, वन यहाँ टू फाइव जा। अब देखो क्या ये थ्री से जा रहा five seven twelve fifteen eighteen, देखो हम क्या थ्री की डिजिबिलिटी क्या होता है, इनको क्या करते हैं हम सम करते हैं, इन डिजिट का सम करते हैं, फाइव और सेवन ट्वेल्व फिफ्टीन और थ्री एटीन, इनका जो सम आ रहा है डिजिट का कितना आ रहा है एटीन, एटीन थ्री के टेबल में आता है बिल्कुल आता है, तो थ्री से डिविजल हो जाएगा। मतलब अगर इन डिजिट का सम हमारा वो नंबर आ रहा है जो थ्री के टेबल में आ जाता है, या यहाँ एटीन आ रहा है, एटीन थ्री के टेबल में आता है, ये पूरा नंबर थ्री से डिविजल हो जाएगा। देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन यहाँ जा रहा है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अगेन देखो five two seven eight nine three के टेबल में आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, टू यहाँ जा रहा ट्वेंटी टू हो रहा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन यहाँ जा रहा, थ्री फाइव जा fifteen, seven ten fifteen three जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ओके वन यहाँ थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर five two seven one eight. अब ये थ्री से नहीं जाएगा फाइव से जाएगा, फाइव टू जा टेन, क्यों नहीं जाएगा कि देखो five two plus eight, five two seven one eight आ रहा है, एट थ्री के टेबल में नहीं आता है, यहाँ फाइव फाइव और फाइव वन जा फाइव, ओके। जब हमने टू सेवन जीरो जीरो का निकाला तो क्या आया two multiply two multiply two multiply three multiply three multiply three five multiply five multiply five. देखो एक पेयर टू का है, एक थ्री का है, एक क्यूब रूट में थ्री थ्री के पेयरिंग बनेंगे, ओके।
तो क्या टू सेवन ज़ीरो ज़ीरो का two multiply three multiply five, two three जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, ये हमारा किसका हो जाए, किस क्या हो जाएगा इसका क्यूब रूट थर्टी। ओके।